पांच रज्यों के विधान सवा चुनाव परिणाम ने विपक्षी गटवंधन इंडिया की नीव को हिला दिया है। तब नितीश कुमार, हेमंत सोरिन ने सामिल नहीं होने के संकेत दिये थे। माना जा रहा है कि कॉंग्रेस अब बैक फूट पर है और अब इंडिया गटवंधन को एक जुट करने में जुटी हुई है। विधान सभाचुनाव परिणाम के बाद इंडिया गटवंधन लोगसभाचुनाव को टार्गेट कर रही है। विपक्षी गटवंधन इंडिया के 17 दिसंबर को दिल्ली में होने वाली यह चौथी बैठक होगी। देश में सिर्फ करनाटक, सेलंगना और हिमाचल प्रदेश तक्सिमतने से इंडिया गटवंधन में कॉंग्रेस की स्थितिक कमजोर हुई है। सपा और त्रिनमूल समेत क्षित्रिय शक्तियों को लग रहा है कि जब कॉंग्रेस लगातार कमजोर हो रही है तो उसके साथ बने रहने या उसे लोकसभाद चुनाव में ज्यादा सीटे देने से कोई फायदा नहीं। इस तरह की अपडेट खबरों के लिए बने रहें एमजी मीडिया नियूस के साथ।